दोस्तो रिव्यू टाइम ब्रैंड टाइम ग्रैंड टाइम फ्राइडे टाइम आज हम बात करेंगे इत्ते फाक मूवी की गौरी खान करन जोहर की प्रोडक्शन में बनी धर्मा प्रोडक्शन्स रेड चिलीस एंटर्टेन्मेंट की कोलाबरेशन में 1969 की सूपर हिट रजेश खन्ना की थ्रिलर इत्ते फाक की ही रीमेक अक्षे खन्ना सुनाक्षी सिना और सिधार्त मलोत्रा दे लीड अक्टर्स दो पहलू एक सच फर्स्टाफ अफ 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 अब हे चूपरा जिनोंने इस मूवी को डिरेक्ट किया है हॉलिवुड जैसी शकल देने की कोशिश की है इस फिल्म को जिसमें बहुत यादा काम्याब हो है अक्षे खन्ना स्टीर्स दो लाइम लाइट इस फिल्म को जिसमें बहुत सी ओपनिंग वाले ते उसके बाद इनके लिए बहुत सी ओपनिंग्स होंगी थैंक गॉड थैंक गॉड थैंक गॉड अक्षे खन्ना डिजर्व तो प्ले इस फार्ट सुनाक्षी सिना इतनी होट मुझे पहले कभी नहीं लिए शी इस अनिग्माटिक एस माया इन इत्यफाक फर्स्टाफ बिलॉंग्स तो हर अलसो उनके वो वो वाइस उनकी वो प्रेसंस उनकी वो सेक्स अपील अवरेथिंग इस फंटाबूलस अवाओ इस वो मुझे उमीद थी वैसी उन्होंने एक्टिंग की है बट अक्षे खन्ना के साथ रहने की बज़े से क्योंकि इन दोनों के आपस में काफी सीन है he evolved as a much better actor in the second half तो वेल ड़न अक्षे खन्ना सिधात मलोत्रा को एक्टिंग की ABCD सिखाने के लिए इस मूवी का सस्पेंस नहीं खोलूँगा मैं I won't be a spoiler क्योंकि थ्रिलर्स को अगर आप सस्पेंस बता देंगे उनका बिजनर्स खताब है वैसे ही थ्रिलर्स कम-काँ करती बहुत कम है गुप्त जैसी फिल्म है बावी देवल की अपास मस्तान की जो ब्लोगबस्टर साबित हुई थी मैं देता हूं इत्यफाक को थ्री स्टार्स मैक्सिमम तुअभे चोपड़ा फोर मेकिंग दिस मूवी लेस थें तू आर्स वेरी एंटर्टेनिंग वेरी हॉलिवूड लाइक मूवी अ हॉलिवूड लाइक त्रिलर मेरी बिजनस रेटिंग रहेगी तीन और चार के बीच में क्योंकि 25 करोड का वीकेंड confirmed है और ओवर ओल पचास करोड का धंदा ये फिलम हिंदुस्तान के बॉक्स ओफिस में कर लेगी which will make it a hit so well done धर्मा प्रोड़क्शन्स रेड चिलीज सुपर्ब जौपय अक्षे खन्ना very what can I say improvement in सिधार्थ मलोत्रा and सुनाक्षी सुना you looked ravishing कायल हो गया brand आपकी खुब सूर्ती का चल दी मिलेंगे दोस्तो इंडिया न्यूजीलेंट के 1-day T20 review के साथ तब तक अपने होस्त और दोस्त brand अमित्तत्ता को दौआओ मैं याद रखना